दोस्तों, बिहार SSC इंटर लेवल भर्ती 2023 अभी बीएसएससी आयोग की ओर से न्यू नोटिस जारी किया गया है। तो चलिए फटाफट आप सभी ऑफिशियल नोटिस देखिए। और ये नोटिस दोस्तों आप में से जितने भी 25 लाख प्लस छात्र फॉर्म फिलअप किए हैं सभी के लिए ज़रूरी है। तो चलिए फटाफट यहाँ से आप सभी न्यू नोटिस देखिए। तो चलिए सबसे पहले आप सभी बिहार SSC का ऑफिशियल वेबसाइट पर, और दोस्तों आप सभी ये बताइए कि आप में से कौन-कौन सचिवालय सहायक यानी कि सी जी एल फोर वैकेंसी की बेसब्री से इंतज़ार कर रहे हैं और कौन-कौन न्यू अपडेट जानना चाहते हैं, कब तक वैकेंसी आएगी, कितने पदों पर, फटाफट कमेंट करके बताइए। तो चलिए सबसे पहले तो आप सभी B S S C inter level भर्ती से संबंधित नोटिस देखिए, जो कि 12000 प्लस पोस्ट भर्ती से संबंधित नोटिस है। चलिए यहाँ पर सूचना पर नोटिस बोर्ड पर क्लिक करते हैं और यहाँ से लेटेस्ट नोटिस देखिए। तो यहाँ पर आप डेट देखिएगा, आज के डेट का ये नोटिस है, विज्ञापन संख्या जीरो टू दो हज़ार तेईस, जो कि इंटर लेवल भर्ती संबंधित है। तो चलिए फटाफट यहाँ से नोटिस डाउनलोड करते हैं और सभी 25 लाख प्लस छात्रों के लिए नोटिस ज़रूरी है, तो आपको अच्छे से देख लेना है यहाँ से। तो चलिए यहाँ से सबसे पहले तो इस नोटिस को डाउनलोड करते हैं। यहाँ पर आप देखिएगा दोस्तों, बिहार कर्मचारी चयन आयोग बीएसएससी आयोग की ओर से ये आवश्यक सूचना है। और दोस्तों आप में से कौन-कौन चाहते हैं कि बीएसएससी आयोग को जल्द से जल्द एग्जाम का कैलेंडर जारी करना चाहिए। देखिए एग्जाम डेट आने से कुछ खास नहीं होने वाला है, सबसे मेन है कैलेंडर। कैलेंडर दोस्तों इसलिए ज़रूरी है कि देखिए कैलेंडर में क्या होगा कि पीटी एग्जाम का डेट तो रहेगा ही, उसका रिजल्ट कब आएगा, क्योंकि देखिए आयोग के पास भी एक अपना टारगेट रहता है कि हमको इतना दिन में परीक्षा लेना है, फिर उसका रिजल्ट जारी करना है, फिर अगला चरण। सिर्फ पीटी एग्जाम आ जाएगा तो क्या होगा कि एग्जाम तो किसी तरह हो जाएगा, फिर रिजल्ट में ही पता चले छः महीने साल भर लग जाए। तो कौन-कौन चाहते हैं कि बीएसएससी आयोग को छात्र हित में जल्द से जल्द कैलेंडर जारी करना चाहिए, जिसमें पीटी एग्जाम, पीटी एग्जाम का रिजल्ट कब आएगा, मेंस एग्जाम, मेंस एग्जाम का रिजल्ट कब आएगा, टाइपिंग टेस्ट भी होना है। इसमें देखिएगा बहुत सारे ऐसे पोस्ट है जिसमें टाइपिंग टेस्ट नहीं है। तो खास करके देखिएगा जो अच्छे पोस्ट है जिसमें ये इसमें रॉयल जॉब वाला जो भी पोस्ट है, जैसे पंचायत सचिव हो गया पैंतीस सौ पोस्ट, पैंतीस सौ पोस्ट है राजस्व कर्मचारी का। और दोस्तों यहाँ पर आप लोगों के लिए गुड न्यूज़ एक बड़ा ये है, आप लोगों को कुछ दिन पहले बताए थे कि राजस्व कर्मचारी का सीट और बढ़ने वाला है, इसी तरह से पंचायत सचिव का। तो अभी तो यह है कि 7000 ये सीट है। ये दोनों ऐसे पोस्ट है जिसके लिए आपको टाइपिंग कुछ भी नहीं देना है, बस पीटी मेंस एग्जाम पास कीजिए, आपका सिलेक्शन हो जाएगा। तो फटाफट कमेंट कीजिए आप सभी अधिक से अधिक कैलेंडर बीएसएससी आयोग को जारी करना चाहिए, जिससे समय एक समय भर्ती प्रक्रिया कंप्लीट हो पाए। और दोस्तों साथ ही आप सभी डेट के बारे में जानना चाहते हैं कि आखिर परीक्षा कब होगी, इसके बारे में भी आप सभी को इस वीडियो में बताने वाले हैं। तो पहले आप इस नोटिस को देखिए, और भी कुछ चीज़ें हैं जो आपको फॉलो करना है। सभी 25 लाख प्लस छात्रों के लिए नोटिस जरूरी है। तो यहाँ पर देखिएगा आयोग की आवश्यक सूचना ज्ञापक नंबर है 10 मई 2024 द्वारा बीएसएससी आयोग की ओर से नोटिस जारी किया गया था। ये जो नोटिस था, इस नोटिस के माध्यम से ये था कि 27 मई 2024 तक सभी अभ्यर्थियों को जो भी यहाँ पर फॉर्म जो है सबमिट नहीं किए थे पेमेंट करने के बाद या डॉक्यूमेंट अपलोड नहीं किए थे, उसका लिस्ट जारी किया गया था। और ये लिस्ट आप लोगों को टेलीग्राम पर सेंड कर दी है, तो वहाँ से आप डाउनलोड करके अपना नाम देख सकते हैं। ये तो आप सभी को पता है, लेकिन ये न्यू वाले नोटिस में दोस्तों और भी बहुत सारी चीज़ों के बारे में बताया गया जो कि 25 लाख छात्रों के लिए ज़रूरी है। तो चलिए यहाँ से आगे आप देखिए, तो आवश्यक सूचना द्वारा देखिएगा तो अंतिम रूप से ऑनलाइन आवेदन फाइनल सबमिट हेतु निर्धारित तिथि जो था तो इसको बढ़ा करके 11 जून 2024 तक कर दिया गया था। ये 24 मई वाला नोटिस हो गया। अब देखिए यहाँ पर क्या है कि वर्तमान में विज्ञापन संख्या जीरो टू दो हज़ार तेईस द्वितीय इंटर स्तरीय संयुक्त प्रतियोगिता परीक्षा से संबंधित दो लिंक आयोग के वेबसाइट पर उपलब्ध है। तो देखिए दोस्तों, बीएसएससी आयोग की ओर से अभी नया दो लिंक अपलोड किया गया है, यानी यहाँ पर दो नया लिंक एक्टिव किया गया और ये दोनों लिंक अलग अलग अभ्यर्थियों के लिए जरूरी। एक तो है कि इसमें सत्ताईस हज़ार वैसे अभ्यर्थी है जिसका फॉर्म से संबंधित यहाँ पर यह है कि डॉक्यूमेंट दोबारा अपलोड करना है, ये सब चीज़ें। और दूसरा लिंक जो है बाकी पच्चीस लाख छात्रों के लिए है। तो यहाँ पर देखिएगा आयोग की आवश्यक सूचना दस मई 2024 द्वारा प्रदर्शित सूची अंकित सत्ताईस हज़ार नौ सौ पैंतीस अभ्यर्थी फाइनल सबमिट नहीं किया है पेमेंट करने के बाद, उन्हें आयोग के लिंक यहाँ पर है online B S S C dot com, यहाँ पर देखिएगा इंटर लेवल इस तरह का लिंक है। तो क्या कुछ है आगे आप लोगों को फुल प्रोसेस दिखाने वाले, फिर आपको क्लियर हो जाएगा। का उपयोग ऑनलाइन आवेदन समर्पित करने एवं प्रमाण पत्र अपलोड करने हेतु करना है। ये हो गया पहला लिंक। दूसरा लिंक देखिएगा तो बाकी अभ्यर्थियों के लिए है। और देखिए दोस्तों, आप सभी डेट के बारे में जानना चाह रहे होंगे कि आखिर परीक्षा कब होगी। तो देखिए फाइनली बिहार में देखिएगा परीक्षाओं का दौर शुरू हो गया है। और अभी वाला लेटेस्ट दोस्तों देखिएगा अलग अलग परीक्षाओं का यही ट्रेंड है कि परीक्षा से बहुत पहले सूचना नहीं दी जा रही। कल ही देखिएगा दरोगा भर्ती से संबंधित एक न्यू डेट आया है। साथ ही देखिएगा तो ए एस ओ यानी बिहार लेजिस्लेटिव काउंसिल में सहायक प्रशाखा पदाधिकारी सचिवालय सहायक की वैकेंसी आई थी, तो उसका भी देखिएगा डेट आ गया। कल देखिएगा तो चार पांच परीक्षाओं का अलग अलग तरह का डेट आया हुआ एग्जाम का, और इसमें देखिएगा तो मात्र दस से बारह दिन का समय दिया गया है। तो बिहार SSC इंटर लेवल में भी आपको लगभग एक से डेढ़ महीने का समय मिलेगा जब ये डेट आएगा। तो आप सभी सीरियस होकर तैयारी में लग जाइए। फिलहाल ये है दोस्तों कि जून में परीक्षा नहीं होगी, जुलाई में भी संभावना बहुत कम है, इसके बाद आप लोगों की परीक्षा होगी। और बिहार SSC इंटर लेवल के लिए देखिएगा तो आपके पास दो ढाई तीन महीने का भी अगर समय है तो ये समय बहुत कम है। अभी आपको लग रहा है जब डेट आएगा तो आपको समझ भी नहीं आएगा कि हम करेंट अफेयर्स का पढ़े या जीके पढ़े, साइंस पढ़े या फिर मैथ रीजनिंग को अच्छे तरीके से तैयारी करें। तो बेहतर यह है कि आप सभी के लिए एक लास्ट मौका है, क्योंकि आपको देखिएगा तो आठ दस साल के इंतजार करना पड़ेगा इस तरह की वैकेंसी के लिए। तो अभी से आप सभी सीरियस होकर तैयारी में लग जाइए। और देखिए बीएसएससी आयोग का एक अपना अलग पैटर्न है, आप सभी को तैयारी जो करना है बीएसएससी का जो न्यू पैटर्न है, इसमें देखिएगा बहुत सारे मैथ रीजनिंग में ऐसे क्वेश्चन पूछे जाते हैं जो अलग अलग परीक्षाओं रेलवे एसएससी में नहीं पूछा जाता। हर एग्जाम के एक अपना पैटर्न होता है, तो आप सभी को बीएसएससी का जो न्यू पैटर्न है उसी अनुसार तैयारी करना है। और फुल तैयारी के लिए आप सभी हमारे एप्लीकेशन Success Planet के साथ जुड़ सकते हैं। हम आप लोगों को जो बीएसएससी का जिस तरह का लेवल पैटर्न है, जिस तरह का क्वेश्चन पूछा जाता है, उसी ट्रेंड के अनुसार आप लोगों को तैयारी करवाएंगे, जिससे आप एग्जाम में मैक्सिमम स्कोर कर सके। तो जाइए फुल तैयारी के लिए आप सभी एप्लीकेशन Success Planet के साथ जुड़ जाइए। तो यहाँ पर देखिएगा दोस्तों, पहला लिंक तो ये आपको क्लियर हो गया कि सत्ताईस हज़ार नौ सौ पैंतीस अभ्यर्थियों के लिए था। तो आप लोगों की ओर से पूछा जा रहा था कि लॉगिन में समस्या आ रही है, तो आप लोगों को बताए थे कि ये जो लिंक है सिर्फ सत्ताईस हज़ार नौ सौ पैंतीस के लिए, इसलिए आपका लॉगिन नहीं हो रहा है। तो अब बिहार SSC की ओर से छात्र हित में क्या है कि यहाँ पर फिर से देखिएगा तो जिन अभ्यर्थियों द्वारा पूर्व में अंतिम रूप से ऑनलाइन आवेदन समर्पित किया जा चुका है, उन्हें ऑनलाइन आवेदन की त्रुटियों में सुधार एवं सभी प्रकार के प्रमाण पत्रों को अपलोड करने हेतु आयोग का यहाँ पर दूसरा लिंक दिया गया है, उपयोग करना है। अभ्यर्थियों को निर्देश दिया जाता है कि निर्धारित अवधि ग्यारह जून तक उक्त कार्य करना सुनिश्चित करेंगे। और यहाँ पर अभ्यर्थी अद्यतन सूचना हेतु बीएसएससी का वेबसाइट देखते रहें।
अब देखिए, चलिए आपको बिहार SSC के वेबसाइट पर ले चलते हैं, यहाँ से आप अच्छे से समझ लीजिए। तो देखिएगा यहाँ पर दोस्तों बिहार SSC की वेबसाइट पर तेरह मई का लिंक आया हुआ है। अब देखिए अभी वाला में बहुत सारे बदलाव हुआ है। यहाँ पर आप देखिएगा नया जो लिंक है बी एस एस सी की ओर से यहाँ पर दिया गया है। तो चलिए इस लिंक पर क्लिक करते हैं। तो देखिए ये नया वाला जो लिंक है यहाँ पर आपको ये जो दिख रहा है ओपनिंग डेट 25 मई से लेकर के 11 जून तक, यहाँ पर देखिएगा वैसे कैंडिडेट के लिए है जिसका फाइनल सबमिट फॉर्म कर लिया है, तो आपको लॉगिन करना है। तो यहाँ पर click here for login option पर क्लिक करना है, इसमें अपना रजिस्ट्रेशन नंबर पासवर्ड देना है। अगर आपको नहीं पता है तो यहाँ पर forget registration number forget password पर क्लिक करके प्राप्त कर सकते हैं। तो लॉगिन कीजिएगा, तो अगर आप फॉर्म को सबमिट कर लिए, डॉक्यूमेंट अपलोड ये सब चीज़ें कर लिए हैं तो आपको प्रिंट का ऑप्शन आ जाएगा, तो प्रिंट करके देख लेना है, कुछ त्रुटि तो नहीं है। अगर त्रुटि है तो ये लास्ट मौका आपके लिए एडिट का है। अब देखिए यहाँ पर बी एस एस सी आयोग की ओर से एक बार नहीं, तीन तीन चार चार बार मौका दिया गया। अगर कुछ भी गलती होगा तो डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन में सीधे आपको बाहर का रास्ता दिखाया जाएगा, क्योंकि इतना मौका आपको देखिएगा पिछली बार भर्ती में इस तरह से दिया ही नहीं जाता था, इस बार जितना दिया गया, तो इसलिए कोई यहाँ पर मिस्टेक वाला ऑप्शन नहीं रहने वाला है। तो आप सभी समय रहते कर लीजिए। ये पहला लिंक हो गया और एक लिंक देखिएगा तो पहले से आया हुआ है, तो अगर आप सत्ताईस हज़ार नौ सौ पैंतीस में आपका नाम है तो आपको लिंक पर क्लिक करके यहाँ से आपको दोबारा से यहाँ पर देखिएगा लॉगिन वाला ऑप्शन है, यहाँ पर क्लिक कीजिए और लॉगिन कीजिएगा। ये लिंक के माध्यम से सिर्फ उसी का होगा जिसका फॉर्म सबमिट नहीं हुआ है। अगर आप फॉर्म सबमिट कर लिए हैं तो सबसे ऊपर वाले लिंक पर आपको क्लिक करना और ये सब लिंक आपको टेलीग्राम पर मिल जाएगा। तो आप सभी टेलीग्राम Success Planet के साथ जुड़ जाइए, जहाँ पर आपको सभी लिंक इस तरह का सेंड कर देते हैं, नोटिस सेंड कर देते हैं। अभी लिंक के बारे में, दोनों लिंक के बारे में देख लिए। अब ये जो लिंक है सभी 25 लाख प्लस छात्रों के लिए, एक तो हो गया सत्ताईस हज़ार नौ सौ वैसे अभ्यर्थी है जिसका यहाँ पर पेमेंट के बाद सबमिट नहीं हुआ था उसके लिए, और बाकी जो 25 लाख स्टूडेंट है एक्स्ट्रा उसके लिए भी यहाँ पर लिंक जारी कर दिया गया। तो आप सभी को लॉगिन करके अच्छे तरीके से चेक कर लेना। अभी फुल प्रोसेस आप सभी को बताए हैं उस अनुसार। अभी आप लोगों को कुछ देर पहले बताए थे कि बिहार में देखिएगा तो एक नहीं, अभी कल ही है पांच परीक्षाओं का न्यू डेट आया हुआ है। तो इसी तरह से बिहार SSC इंटर लेवल के भी जल्द ही परीक्षा के डेट से संबंधित सूचना आ जाएगी। और परीक्षा से रिलेटेड ये है दोस्तों कि आपकी परीक्षा जून और जुलाई में संभावना कम है, जुलाई के बाद ये परीक्षा होने जा रही है। और आपको लग रहा होगा तैयारी के लिए मेरे पास अभी अच्छा खासा समय है, तो ऐसा नहीं है। आपको मैथ पढ़ना है, रीजनिंग पढ़ना है, करेंट अफेयर्स से भी 10-12 क्वेश्चन पूछा जाता है। कभी कभी देखिएगा तो 13 क्वेश्चन तक करेंट अफेयर्स से पूछ दिया जाता है। और करेंट अफेयर्स बिहार SSC का ये ट्रेंड रहा, एक नया वाला नहीं पूछा जाएगा, अभी से लगभग देखिएगा डेढ़ साल दो साल पीछे तक का ये पूछा जाता है। तो हम आप लोगों को जो तैयारी करवाने वाले बिहार SSC का जो जो करेंट अफेयर्स का भी टॉपिक है यही सब आप लोगों को। और आप करेंट अफेयर्स में सोचिएगा कि अभी छः महीने का पढ़ लेंगे तो ऐसा नहीं है। करेंट अफेयर्स में आपको लगभग डेढ़ साल पहले का भी बहुत सारे फेमस चीज़ पूछ दिया जाता है, दो दो साल पहले का। आप देखिएगा 2018 में पीटी एग्जाम लिया गया था बिहार SSC इंटर लेवल वाला, तो इसमें देखिएगा मैक्सिमम क्वेश्चन जो है 2017 जनवरी और का पूछा गया था, और ये एग्जाम जो है दिसंबर महीने में लिया गया था, यानी देखिएगा तो डेढ़ डेढ़ दो दो साल पहले का करेंट अफेयर्स पूछ दिया जाता है। तो आप सभी को जो बी एस एस सी का पैटर्न है उसी अनुसार तैयारी करना है, साथ में आपको क्वेश्चन बैंक को बिल्कुल इग्नोर नहीं करना है। हम आप लोगों को बिहार में जितने भी अभी तक 100 प्लस परीक्षा हुए हैं, चाहे बिहार SSC दरोगा, बिहार पुलिस, बीपीएससी, ऑल एग्जाम का क्वेश्चन बैंक आप लोग प्रोवाइड करवा दिए हैं दो फॉर्मेट में, पहला लाइव टेस्ट के रूप में, दूसरा वन लाइनर पीडीएफ के रूप में एक्स्ट्रा फैक्ट के साथ। तो जाइए फटाफट आप सभी एप्लीकेशन के साथ जुड़ जाइए और जो भी समय है अच्छे से तैयारी कीजिए, बिहार SSC के पैटर्न के अनुसार तैयारी अच्छे से कीजिए। तो यहाँ से दोस्तों आपको नोटिस को लेकर क्लियर हो गया, ये नोटिस सभी 25 लाख छात्रों के लिए है।